दोस्तों, इस समय आप देख ही रहे होंगे कि पूरे भारत देश में और ख़ास तौर से यूपी में काफ़ी ज़्यादा छापेमारी चल रही है। अनरजिस्टर्ड क्लिनिक्स की, नर्सिंग होम की, अल्ट्रासाउंड सेंटर की, पैथोलॉजी लैब्स की काफ़ी ज़्यादा छापेमारी चल रही है। काफ़ी ज़्यादा ताबड़तोड़ स्वास्थ्य विभाग द्वारा छापे लग रहे हैं और जो भी अनरजिस्टर्ड क्लिनिक्स पाए जा रहा है, पैथोलॉजी लैब्स पाए जा रहे हैं, अल्ट्रासाउंड सेंटर पाए जा रहा है, उन्हें तत्काल सील किया जा रहा है और चालक को जेल भेजा जा रहा है। और हमारे यूपी के माननीय मुख्यमंत्री Yogi Adityanath जी का ये आदेश था कि झोला छाप डॉक्टरों को जो है पकड़ा जाए, इनको अरेस्ट किया जाए और इनका जो है क्लिनिक सील किया जाए। तो इससे हमारे काफ़ी सारे ऐसे ग्रामीण डॉक्टर हैं जो कि गांव क्षेत्र में बैठे हुए हैं, जिनके पास कोई भी डिग्री नहीं है, कोई भी जो है रजिस्ट्रेशन नहीं है और वो प्रैक्टिस कर रहा है, वो काफ़ी ज़्यादा डरे हुए हैं। तो उनके लिए एक बहुत बड़ी खबर आई है जो कि इस समय सोशल मीडिया पे काफ़ी ज़्यादा वायरल हो रही है, काफ़ी ज़्यादा जो है सोशल मीडिया पे इस टाइम छाई हुई है। तो इस खबर की आखिर क्या सच्चाई है, क्या वाकई में ही यूपी के अंदर जो है गवर्नमेंट क्लिनिक खुलने वाले हैं? तो इन क्लिनिक से हमारे RMP डॉक्टर जो कि झोला छाप डॉक्टर हैं, इनके ऊपर क्या प्रभाव पड़ेगा, क्या इनका करियर ख़त्म हो जाएगा, क्या कुछ है इस न्यूज़ के अंदर, सारी जानकारी हम आपको देंगे। तो अगर आप एक RMP डॉक्टर हैं, आप प्रैक्टिस करते हैं, गांव क्षेत्र में क्लिनिक चलाते हैं, या फिर आप Pharmacist हैं, या फिर आप मेडिकल के कोई स्टूडेंट हैं, तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आप इस वीडियो को अंत तक देखना, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना दोस्तों। तो दोस्तों, आपको मालूम ही होगा कि करीब एक महीने पहले से हमारे पूरे भारत देश में और यूपी में काफ़ी ज़्यादा ताबड़तोड़ छापेमारी चल रही है। स्वास्थ्य विभाग द्वारा काफ़ी ज़्यादा अनरजिस्टर्ड क्लिनिक्स को, नर्सिंग होम को, पैथोलॉजी लैब्स को, अल्ट्रासाउंड सेंटर को सील किया जा रहा है और चालक को जेल भेजा जा रहा है। तो ऐसे में खबर निकल कर आई है जो कि हिंदुस्तान न्यूज़पेपर में आई है, जो कि काफ़ी ज़्यादा हिंदुस्तान का पॉपुलर न्यूज़पेपर है, जिसमें लिखा है कि गांव-गांव में खुलेंगे Digital Doctor Clinic. तो इसमें देख सकते हैं आप, यहाँ पे लिखा है बुलंदशहर संवाददाता, मतलब ये यूपी के बुलंदशहर में ये न्यूज़ आई है। तो यहाँ पे इसमें लिखा है कि ओबडू कंपनी जनपद सहित प्रदेश की तमाम ग्राम पंचायतों में Digital Doctor Clinic खोलने जा रही है। मतलब ओबडू एक कंपनी है जिसके जो चालक हैं, मतलब जिसके जो मालिक हैं वो हैं संजय कुमार जी। तो इनकी कंपनी जो है अब पूरे Uttar Pradesh के अंदर डिजिटल क्लिनिक खोल रही है। डिजिटल क्लिनिक का मतलब जैसे कि आपने सुना होगा कि दिल्ली के अंदर मोहल्ला क्लिनिक है जो कि अरविंद केजरीवाल ने खोले हैं, इसी तरीके से यूपी के अंदर भी गवर्नमेंट क्लिनिक खोलेंगे जिसे हम जिसे Digital Doctor Clinic कहा जाएगा। तो ओबीडी कंपनी के जो ये मालिक हैं संजय कुमार जी, इन्होंने ये दावा किया है कि यूपी के अंदर जो है डिजिटल क्लिनिक खुलेंगे। और आगे लिखा है, इसके लिए पिछले दिनों ओबीडी कंपनी के संजय कुमार ने मुख्यमंत्री के समक्ष 3350 करोड़ रुपए का एमओयू साइन किया था, जो अब ज़मीन पर उतरा दिखाई दे रहा है। मतलब, मतलब जो कंपनी है ओबिडू, जो कि हमारे नोएडा की कंपनी है और इसके जो मालिक है संजय कुमार जी ने, इन्होंने माननीय मुख्यमंत्री Yogi Adityanath जी से जो है तैंतीस सौ पचास करोड़ रुपए का जो है एएमयू साइन किया था और ये अब ज़मीनी स्तर पे दिखाई दे रहा, मतलब ये सब डेवलप होता हुआ दिखाई दे रहा, मतलब बनाए जा रहे हैं ये डिजिटल क्लिनिक्स। और आगे लिखा, जनपद की 946 ग्राम पंचायतों समेत प्रदेश में लगभग सत्तर हज़ार क्लिनिक खोलने का काम शुरू हो गया है। मतलब 946 ग्राम पंचायतों सहित जो सत्तर हज़ार क्लिनिक्स हैं उनको खोलने का काम अब स्टार्ट हो गया है। शायद आपके ज़िले में, आपकी तहसील में भी जो है डिजिटल क्लिनिक बनाया जा रहा हो। और आगे लिखा है, ग्रामीणों को विशेष चिकित्सा के परामर्श उपचार के साथ सस्ती दवाइयाँ, 110 से अधिक खून की जांच और अल्ट्रासाउंड की सुविधा मिलेगी। मतलब जो ग्रामीण है, हमारे गांव क्षेत्र के लोग हैं, जो कि गरीब लोग हैं, जो कि 30-40 रुपए की दवाई लेने वाले हैं, जो कि एमबीबीएस डॉक्टर की फ़ीस नहीं दे सकते, मेडिसिन नहीं ले सकते, वो जो है अब सस्ते पैसों में यहाँ से अपने जो है दवाई लेंगे, उनका उपचार होगा और 110 से अधिक खून की जांचें और अल्ट्रासाउंड उनका बहुत कम पैसों में होगा। और आगे लिखा है कि बताते चलें कि फरवरी 2023 में आयोजित इन्वेस्टर्स समिट के दौरान नोएडा की ओबिडू कंपनी की ओर से 3350 करोड़ रुपए के निवेश के लिए एमओयू साइन किया था। मतलब 2023 में ये स्कीम चालू की गई थी, ये जो साइन किया गया था 3350 करोड़ रुपए का एमओयू, वो 2023 की फरवरी से स्टार्ट की गई थी। और आगे लिखा है, जो कि एक गोल्डन पॉइंट है, जिसमें लिखा है कि इसके अंतर्गत ज़िले सहित प्रदेश के सभी ग्राम पंचायतों में Digital Doctor Clinic खोलने की योजना है। मतलब यूपी के जितने भी ज़िले हैं सभी के अंदर जो है अब डिजिटल क्लिनिक खुलेगा, आपके ज़िले में भी खुलेगा। और उसके बाद नीचे लिखा है कि कंपनी के सीईओ संजय कुमार, जो कि मूल रूप से बुलंदशहर के गांव वीरखेड़ा के रहने वाले हैं, उनके मुताबिक फ़िलहाल 18 ज़िलों में डिजिटल क्लिनिक बनाए जा चुके हैं। हमारे जो संजय कुमार जी हैं, जिनकी नोएडा की कंपनी है ये, इन्होंने ये बताया है कि 18 ज़िलों में जो है डिजिटल क्लिनिक बन चुके हैं। शायद आपके ज़िले में बना हो या नहीं बना हो ये हम नहीं कह सकते, लेकिन 18 ज़िलों में जो है बन चुके बन चुके हैं यूपी के। और नीचे लिखा है, जबकि बुलंदशहर में भी ज़मीन ब्रेकिंग सेरेमनी से पहले सिकंदराबाद तहसील की दो ग्राम पंचायतों में क्लिनिक बना दिए जाएंगे। मतलब सिकंदराबाद जो है बुलंदशहर का, जो कि एक तहसील है, इसमें भी दो डिजिटल क्लिनिक बना दिए जाएंगे। और नीचे एक और गोल्डन पॉइंट लिखा है, जिसमें लिखा है इससे पूरे प्रदेश में कुल एक करोड़ नब्बे लाख मेडिकल पैरामेडिकल स्टाफ के साथ अन्य लोगों को रोज़गार भी मिलेगा। मतलब ऐसे लोग जो कि मेडिकल में हैं, मतलब मेडिकल के स्टूडेंट हैं, पैरामेडिकल के स्टूडेंट हैं, इन सबको रोज़गार मिलेगा और अन्य लोगों को भी जो है इन क्लिनिक्स के अंदर रोज़गार मिलेगा। और दो पॉइंट आप देख सकते हैं यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा हाईलाइट है, जिसमें लिखा है 18 ज़िलों में Digital Doctor Clinic बनाए जा चुके हैं। 18 ज़िलों में डिजिटल क्लिनिक फ़िलहाल बन चुके हैं। और उसके बाद दूसरा पॉइंट है 110 से भी अधिक खून की जांच और अल्ट्रासाउंड की सुविधा मिलेगी। मतलब 110 से भी ज़्यादा आप जांचें करा सकते हैं बहुत कम पैसों में। कितने पैसे लगेंगे ये हम अभी आप, आपको आगे बताएंगे। फिर आप देख सकते हैं यहाँ कोने में साइड में कुछ इंपॉर्टेंट दिया हुआ है जिसमें लिखा है ऐसे होगा उपचार और खून की जांच, मतलब प्रक्रिया ही बताइए किस तरीके से उपचार होगा और जांचें कैसे होंगी। तो Digital Doctor Clinic पर एमबीबीएस और एमडी डिग्री धारक चिकित्सकों को टेली कॉन्सुलेशन के माध्यम से जोड़ा जाएगा। मतलब जो डिजिटल क्लिनिक बनेंगे यूपी के अंदर हर ज़िले में, इसके अंदर एमबीबीएस और एमबीबीएस एमडी डॉक्टर बैठेंगे और वो जो है अपनी कॉन्सुलेशन देंगे, मतलब वो इलाज करेंगे। और आगे लिखा है इस क्लिनिक के लिए न्यूनतम 300 स्क्वायर फीट जगह की आवश्यकता होगी। मतलब इस क्लिनिक को खोलने के लिए गवर्नमेंट को 300 स्क्वायर फीट जगह चाहिए, 300 स्क्वायर फीट में क्लिनिक खुलेगा। और आगे लिखा है लैब पर 20 रुपये में मरीजों की ब्लड वाली 110 खून की जांचें भी की जाएंगी। मतलब केवल 20 रुपये में 110 आपकी खून की जांचें हो जाएंगी, केवल 20 रुपये में 110। और आगे लिखा है जबकि चिकित्सकों को परामर्श पर अधिकतम 60 रुपये में दो दिन की दवाई भी दी जाएगी। मतलब ज़्यादा से ज़्यादा साठ रुपये की दवाई आपको मिलेगी दो दिन की, इससे ज़्यादा की नहीं मिलेगी। मतलब एक दिन की तीस रुपये की हो गई। और लिखा है साथ ही क्लिनिक पर एक बेड, क्लिनिक पर एक बेड होगा, मल्टी मॉनिटर होगा, ऑक्सीजन समेत समेत आईसीयू की सभी सुविधाएं मिलेंगी। मतलब आपको जो है दवाई भी मिलेगी, बेड भी मिलेगा, मल्टी मॉनिटर भी मिलेगा और आईसीयू की सुविधा भी होगी। तो ये सब कुछ जो है गवर्नमेंट करने जा रही है। तो ये खबर थी दोस्तों जो कि हमारे हिंदुस्तान न्यूज़पेपर, जो कि भारत देश का काफ़ी पॉपुलर न्यूज़पेपर है, इसमें हाल ही में आई थी। यूपी के बुलंदशहर में ये आर्टिकल छपा था वहाँ के। तो दोस्तों आप, आप खुद बताइए कि ये डिजिटल क्लिनिक से जो है हमारे जो RMP डॉक्टर हैं जिनके पास डिग्री नहीं है, जिसे हम झोलाछाप डॉक्टर बोलते हैं, इनके ऊपर क्या प्रभाव पड़ेगा, क्या इनका करियर ख़त्म हो जाएगा, क्या ये जो है डिजिटल क्लिनिक खुलना चाहिए या नहीं खुलना चाहिए। आपकी जो भी राय है आप comment बॉक्स में ज़रूर बताएं। और आपको अगर हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें। और दोस्तों हम आपको एक इन्फॉर्मेशन देना चाहते हैं कि हम बहुत जल्द एक क्यू एन ए वीडियो लेकर आ रहे हैं, जिसमें हम आपको सारे आपके सवालों के जवाब देंगे कि अगर आपको कोई Pharmacy में कोई भी सवाल पूछना है, pharmacy related, medical store related, health related, medical course related, हमारी अर्निंग रिलेटेड पूछना है, हमारी लाइफ के बारे में कुछ भी आपको पूछना हो तो आप हमसे जो है इस वीडियो के comment बॉक्स में comment कर दीजिए। हम आपका जो है comment पिकअप करेंगे और हम नेक्स्ट जल्दी से जो है क्यू एन ए वीडियो लाएंगे। तो ये हमारी पहली क्यू एन ए वीडियो होगी, इसलिए ज़्यादा से ज़्यादा जो है comment करें, वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करें। दोस्तों फिर मिलते हैं आपसे नई वीडियो के साथ। जय हिंद, वंदे मातरम।